नमस्कार दोस्तों, 2 मई 2023 के एडिटोरियल एनालिसिस और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। जल्दी से देखते हैं हम कौन-कौन सी न्यूज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो भैया मणिपुर के अंदर जो मीती ट्राइबल लोग हैं उन्होंने बोला है कि जो मणिपुर की हिल एडवाइजरी कमेटी है इसके अगेंस्ट हम कंटेम्प्ट फाइल करेंगे। ये कंटेम्प्ट क्यों फाइल करेंगे इसको समझेंगे। क्रिश्चियनिटी के प्रोपोगेशन को लेके तमिलनाडु की सरकार का क्या बोलना है इसके बारे में बात करेंगे। इंडिया लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज को लीड करता है। लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज मतलब पहले क्या होता था कि जो यूरोपियन कंट्रीज थी जिन्होंने प्राइस कैप कोलिशन लगा रखा है रशियन ऑयल पे आज की डेट में, वो रशिया से सीधे तेल खरीदती थी। अब वो तेल रशिया से पहले लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज में जाता है, फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर आता है और फिर इंडिया से एक्सपोर्ट होकर इन यूरोपियन कंट्रीज के पास जाता है। तो इस कंटेक्स्ट में इंडिया किस प्रकार से लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज को लीड कर रहा है इसको लेकर एक आर्टिकल है, इसको यहाँ पे देखेंगे। फिर गवर्नमेंट ने 14 ऐप्स को जम्मू एंड कश्मीर में बैन कर दिया है, ये कौन सी ऐप है इसके बारे में बात करेंगे। कंसेंशुअल डिवोर्स, एक ऐसा रिश्ता मैरिज का जो बिल्कुल चल ही नहीं सकता, it is unmaintainable, इसको तोड़ने की यहां पे बात की जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आर्टिकल 142 के अंदर कंप्लीट जस्टिस करने के लिए 6 महीने का जो मैंडेटरी साथ रहने वाला पीरियड है उसको भी स्किप कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, इसके बारे में बात करेंगे। उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट ने रेफरेंडम जीत लिया है अपने कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करने का, इसके बारे में बात करेंगे। आज के एडिटोरियल्स देखें तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल पंक्चुअलिटी का आर्टिकल मैंने डिस्कस नहीं किया, ये डीएमके के ही पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे लिख के बोल रहे हैं और इस टॉपिक के बारे में हम काफी बात कर चुके हैं कि गवर्नर लंबे समय तक राज्य की सरकार द्वारा पारित बिल को या राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा पारित बिल को अपने पास पेंडिंग नहीं रख सकता, उसको या तो अप्रूवल देना चाहिए या फिर अप्रूवल को रिजेक्ट करना चाहिए ऑन प्रॉपर बेसिस, उसको अपने पास पेंडिंग रखना ठीक नहीं है। तो इसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है, काफी बार हम लोग बात कर चुके हैं इसलिए मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। मास्टर स्टोरी टेलर, ये भी कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स नहीं बता रहा है। एक विज्ञान केंद्र को लेके एक आर्टिकल है, विज्ञान परिसर को लेके, the death of another Nehruvian idea, इसके बारे में बात करेंगे। ये भी प्रेसिडेंट सरकार की बुराई कर रहा है बट एक इंपॉर्टेंट आपके लोग गवर्नमेंट बॉडी के बारे में बात कर रहा है तो इसको देखेंगे। फिर इसके साथ साथ अदानी ग्रुप के ऊपर जो सेबी की आपके लोग इंक्वायरी चल रही, इसको लेके एक आर्टिकल है, इसे देखेंगे। फिर political remission, the circumstances of the release of Anand Mohan Singh are unsettling. ये जो बिहार में आनंद मोहन सिंह वाला मुद्दा हुआ है कि इन्होंने एक आईएएस ऑफिसर को मरवाया था, you know mob को मोबिलाइज करके, और अभी के लिए इनको रिमिशन दे दिया गया है, तो जो रिमिशन का कंसेप्ट है वो बिल्कुल गलत है, तो इसको लेके यहाँ पे बात की जा रही है, तो ये देखेंगे। तो तीन आर्टिकल्स मैं देखिए एडिटोरियल के डिस्कस करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है कि तीन ही इंपॉर्टेंट है, बाकी मुझे उतने इंपॉर्टेंट नहीं लगे। वीडियो पर लाइक और शेयर का बटन दोस्तों, मैंने अपनी ऐप लॉन्च की है Harshit Dwivedi Education, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक मिल जाएगा, आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ओवरऑल वहां पे मैंने अभी तक एक ही कोर्स अवेलेबल करवाया है, क्रैश कोर्स, जिसमें Test Series भी इंक्लूडेड है UPSC Prelims 2023 के लिए। बहुत ही ऑप्टिमम कॉस्ट पे इस समय पे अवेलेबल है, आप तो चाहे तो अवेल कर सकते हो। 2023 का पेपर कर रहे हो, जो लोग 2024 या 2025 का पेपर दे रहे हो, रिसेंटली तैयारी शुरू की है, उनको अगर पिछले महीने 15 महीने का करंट अफेयर्स रिवाइज करना है तो भी वो उस पर्टिकुलर सीरीज को देख के करंट अफेयर्स की वीडियोस को कुछ घंटे में देख के अपने करंट अफेयर्स को रिवाइज कर सकते हैं, साथ साथ Test Series अटेम्प्ट कर सकते हैं। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, साइनाक्योर।
साइनाक्योर का मतलब होता है एक ऐसी पोजीशन जहां पे आपको ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं, बहुत कम काम करने की जरूरत है, लेकिन आपको फाइनेंशियल और, और प्रकार के बेनिफिट्स खूब सारे मिलेंगे। वीडियो पर लाइक और शेयर का बटन जरूर दबा देना दोस्तों। चलिए पहली news, GS paper two, judiciary personal law, Supreme Court says it can end wait for consensual divorce. तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आर्टिकल 142 के अंदर अपनी ताकत को यूज करके कंप्लीट जस्टिस करने के लिए ऐसी मैरिजेस जो इरिट्रीवेबली टूट चुकी हैं उनके वापस होने का कोई चांस नहीं है, उसको सुप्रीम कोर्ट डिसॉल्व कर सकता है। तो ओवरऑल होता यह है कि जब भी आप किसी फैमिली कोर्ट में जाओगे मैरिज की एप्लीकेशन को लेके, तो फैमिली कोर्ट अमूमन आपको छह महीने का टाइम पीरियड देता है। उस छह महीने के टाइम पीरियड में जो हस्बैंड वाइफ होता है उनको एक मौका दिया जाता है रीयूनाइट होने का, ठीक है ना। उस छह महीने के पीरियड में ओवरऑल अगर कुछ थोड़ा बहुत प्यार बचा है एक कपल के बीच में तो वो सामने आ जाएगा, वो एक दूसरे के साथ कोजिटेट कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, डिलिबरेटेड डिसीजन ले सकते हैं। ये डिसीजन तब ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जब उस कपल के कुछ बच्चे हो। तो एक प्रकार का कूलिंग ऑफ पीरियड होता है ये। इस कूलिंग ऑफ पीरियड का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि हो सके तो मैरिज को बचा लिया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि इस कूलिंग ऑफ पीरियड का मतलब यह नहीं है कि एक डिसइंटीग्रेटेड और बिल्कुल टूटी हुई मैरिज को जबरदस्ती घसीटो। क्योंकि क्या है कि जब एक मैरिज के अंदर दो पार्टनर बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते तो उनकी इगोनी और माइजरी कुछ ज्यादा ही बढ़ जाती है और कोई चांस नहीं होता उनकी मैरिज के बचने का। तो इस कंटेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, और यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी थी सुप्रीम कोर्ट की, पांच जजेस थे इसमें, जिसमें justice Sanjay Kishan Kaul, justice Sanjiv Khanna, A S Oka, Vikram Nath, J K Maheshwari. इन्होंने बोला कि भाई देखो, अगर हमें यह प्रूव हो जाता है कि भाई छह महीने का ये जो पीरियड होता है कूलिंग ऑफ पीरियड, इससे मैरिज बचने वाली है नहीं, मैरिज टूट चुकी है, तो हम इस छह महीने के पीरियड को वेव ऑफ भी कर सकते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट एक बात तो क्लैरिफाई कर रहा है कि अगर आर्टिकल 142 के अंदर हम वेव ऑफ कर सकते हैं इस छह महीने के पीरियड को, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी हमारे पास दौड़ा चला आ रहा है कि मिलॉर्ड मिलॉर्ड हमें डिवोर्स दे दो। देखो, क्योंकि इस जजमेंट से को कुछ लोग इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि चलो भाई फैमिली कोर्ट जाने की जरूरत नहीं, सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास चलते हैं अंडर आर्टिकल 142। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये नहीं हो पाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला 142 के अंदर सुप्रीम कोर्ट के पास ये ताकत है कि वो छह महीने के पीरियड को स्किप कर सकते हैं, सीधे डिवोर्स ग्रांट कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि कोई भी कपल मुंह उठा के सुप्रीम कोर्ट के पास चलाएगा कि भाई हमको डिवोर्स ग्रांट कर दो और हम कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बोला आर्टिकल 142 के अंदर सुप्रीम कोर्ट के पास ताकत है, आर्टिकल 32 के अंदर नहीं, ठीक है ना। Article 32 right to constitutional remedies, इसमें अपने फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक इंडिविजुअल सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास आ सकता है। तो जो मैरिड कपल्स है वो ये ना सोच लें कि अपने फंडामेंटल राइट के तहत वो डिवोर्स एप्लीकेशन को आर्टिकल 32 के अंदर लेके सुप्रीम कोर्ट के पास चले आएंगे, नहीं ला सकते। Right to constitutional remedies article 32 के अंदर आप डिवोर्स प्रोसीडिंग लेके सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंच सकते, ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि अगर सुप्रीम कोर्ट सेटिस्फाइड है तो आर्टिकल 142 के अंदर छह महीने की पीरियड को स्किप करके वो डिवोर्स ग्रांट कर सकता है एक पर्टिकुलर कपल को। वो Supreme Court case to case basis पे डिसाइड करेगा फैक्ट्स को देखने के बाद कि हाँ भाई ये किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। समझ गए? तो ये ओवरऑल यहाँ पे पर्टिकुलर न्यूज है। ये जो छह महीने का वेटिंग पीरियड होता है डिवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट का, ये किसमें होता है? ये होता है section 13 B of the Hindu Marriage Act के अंदर। तो section 13 B of the Hindu Marriage Act के अंदर के छह महीने के पीरियड को ओवरऑल वेव ऑफ किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अंडर आर्टिकल 142। अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि हमें प्रॉपर फैक्ट्स अवेलेबल हैं, ये मैरिज अब बचाई नहीं जा सकती, यहाँ पे एगोनी को और मैरिज को जबरदस्ती एक्सटेंड करने का कोई मतलब नहीं है। इसको लेके विनीत सर ने लगभग कुछ छह महीने पहले वीडियो बनाई थी, आप चाहो तो देख सकते हो। Next, GS paper two fundamental rights. Acts of missionaries to spread Christianity by themselves cannot be seen as illegal, Tamil Nadu tells Supreme, uh, Supreme Court. देखिए क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे हैं एक एडवोकेट साहब जिनका नाम है अश्विनी कुमार उपाध्याय। अश्विनी कुमार उपाध्याय ने ओवरऑल ये बोला है कि तमिलनाडु के अंदर एक 17 साल की बच्ची की रिसेंटली मौत हुई है और इसकी मौत में एक एनआईए या सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। इनका यह बोलना है कि चूंकि इस बच्ची को जबरदस्ती क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कराया गया, इसकी वजह से इसकी मौत हुई है। तो इस बात को लेकर तमिलनाडु की सरकार को जवाब देना पड़ेगा। अब तमिलनाडु के अंदर ओवरऑल कन्वर्जन को लेकर एक मौत के रिस्पेक्ट में इल्जाम लगाया जा रहा है, तो जवाब कौन देगा? तमिलनाडु की राज्य की सरकार जवाब देगी। अब तमिलनाडु की राज्य की सरकार यहां पे क्या बोल रही है कि तमिलनाडु के अंदर रिलीजन को लेके जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती, you know एल्योरमेंट के साथ कन्वर्जन ये नहीं होता है। बेसिकली तमिलनाडु की सरकार एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स को बता रही है। तमिलनाडु की सरकार बोल रही है कि अगर मिशनरीज लीगल तरीके से क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं तो हम उसको इलीगल नहीं बोल सकते, क्योंकि article 25 freedom of the religion of the constitution के अंदर साफ-साफ लिखा है कि हर सिटीजन के पास अधिकार है अपने रिलीजन को प्रोपोगेट करने का। तो अगर मिशनरीज क्रिश्चियनिटी को प्रमोट कर रहे हैं तो इसको अगेंस्ट लॉ नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर किसी रिलीजन को स्प्रेड किया जा रहा है against public order, morality and health and other provisions of the part 3 of the constitution, तो उस केस में उनको रोकना जरूरी हो जाता है। तो बेसिकली एक पर्सन के पास right to propagate and preach his religious belief system है, लेकिन at the same point of time धमका के, इंटिमिडेशन से, डिसीट से, धोखे से, सुपरस्टिशन से, ब्लैक मैजिक से, एल्योरमेंट से वो किसी को कन्वर्ट नहीं कर सकता। तो यहां पे तमिलनाडु ने अपने एफिडेविट में जो कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्ट्स हैं कन्वर्जन को लेके उनको यहां पे बोल दिया। फिर उन्होंने यह बोला कि इंडिया के सिटीजन्स के पास राइट है अपने आप को किसी भी धर्म में कन्वर्ट करने का, अगर वो ये सोचता है कि हाँ भाई उस धर्म के साथ, उस धर्म के बिलीफ के साथ वो अपने आप को एसोसिएट करता है। ठीक है भाई, ये आर्टिकल 21 के अंदर निकल के आ रहा है। एंड में तमिलनाडु ने यहां पे यह बोला है कि भैया तमिलनाडु के अंदर गरीब लोगों का एक धर्म से दूसरे धर्म में conversion on basis of intimidation, threat, deceit, allurement, black magic, gift, superstition नहीं होता है। तो तमिलनाडु ने बोला है कि जो अश्विनी कुमार उपाध्याय के इल्जाम है वो गलत है। तो बेसिकली कन्वर्जन को लेकर कॉन्स्टिट्यूशनल जो आर्टिकल है इससे रिलेटेड अगर एमसीक्यू आए तो आपसे सॉल्व होना चाहिए। Next, government bans 14 apps in J and K used by terror groups, GS paper 3 challenges to internal security में काम की चीज है। तो भैया 14 एप्लीकेशंस को जम्मू एंड कश्मीर यूनियन गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्ट किया। ओके, इनफैक्ट कुछ और ऐप्स को रिस्ट्रिक्ट करने की रिकमेंडेशन थी बट वो हो नहीं पाई। जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने बोला था कि जो पॉपुलर मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है स्नैपचैट, इसको भी यहाँ पे आप बैन करो, but ministry of home affairs ने अभी के लिए इसको इंक्लूड नहीं किया है बैन में। कौन कौन सी ऐप यहाँ पे बैन की गई है? तो थ्रीमा करके एक मैसेजिंग ऐप बैन की गई है जो कि सब्सक्रिप्शन देके आप मैसेजिंग सर्विसेज को यूज कर सकते हो। एक जांगी करके पॉपुलर प्राइवेट मैसेजिंग ऐप है जो आपका फोन नंबर नहीं मानती रजिस्टर करने के लिए। फिर क्रिपवाइजर और बी चैट करके कुछ ऐप्स हैं जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बेसिस पे चैट वगैरह चलाती हैं, इनको भी यहाँ पे बैन किया गया है। फिर विक आर मी इसको बैन किया गया, मीडिया फायर को यहाँ पे बैन किया गया है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। फिर ब्रायर करके एक ऐप है, ये बेसिकली एक peer to peer messaging services है जो ब्लूटूथ के थ्रू मैसेजेस भेजती है, इसके लिए इंटरनेट की कनेक्टिविटी जरूरत नहीं है। फायरफ्लाई नाम की एक ऐप है, इसको भी यहाँ पे बैन किया गया। इस फायरफ्लाई को हांगकांग के प्रोटेस्ट में इस्तेमाल किया गया था, प्रो डेमोक्रेसी जो प्रोटेस्ट थे। फिर नैंड बॉक्स करके एक ऐप है, इसको यहाँ पे ब्लॉक कर दिया गया है। ये बेसिकली नैंड बॉक्स एक ऐप बिल्डिंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है ना, जिससे आप अपनी खुद की मैसेजिंग ऐप बना सकते हो। व्हाट्सएप की बात की जाए, व्हाट्सएप यहाँ पे देखिए बैन नहीं है। व्हाट्सएप भी end to end encryption provide करता है, लेकिन, लेकिन ध्यान दीजिएगा, क्योंकि व्हाट्सएप मेटा ओन्ड है तो मेटा ओन्ड कंपनीज, मतलब फेसबुक को आज की डेट में मेटा बोला जाता है, तो जो मेटा ओन्ड कंपनीज है अगर उनसे सरकार इंफॉर्मेशन मांगती है फोन बुक से रिलेटेड, कॉल हिस्ट्री से रिलेटेड, तो व्हाट्सएप यहां पे प्रोवाइड कर देता है। तो व्हाट्सएप को अभी के लिए बैन नहीं किया गया। अब ये जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाली चीज है ये कहां से निकल के आती है? तो section 69 of the information technology act, जो कि सरकार को परमिशन देता है कि वो कंटेंट ब्लॉकिंग ऑर्डर्स को इशू कर सकते हैं आईएसपी को, टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स को, वेब होस्टिंग सर्विसेज को, सर्च इंजन को, ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस को। केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार, दोनों के पास ताकत है डायरेक्शन इशू करने के लिए to encrypt, monitor and decrypt any information generated, transmitted, received and stored in any computer resource. तो कल की डेट में व्हाट्सएप से अगर नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट कोई चीज है तो व्हाट्सएप से इंफॉर्मेशन मांगी जा सकती है, व्हाट्सएप यहाँ पे इंफॉर्मेशन देगा। कौन से ग्राउंड्स पे मांगी जा सकती है वो लिखे हैं, sovereignty of India, defence of India, friend relation with foreign states, investigating any offence वगैरह वगैरह। अब देखिए मीटी कम्युनिटी के जो लोग हैं मणिपुर के अंदर, वो डेकेड से शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस की डिमांड कर रहे हैं। अभी के लिए कुछ मीटी कम्युनिटी के लोग ओबीसी डेजिग्नेटेड हैं, कुछ शेड्यूल्ड कास्ट डेजिग्नेटेड हैं, लेकिन वो शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस की डिमांड कर रहे हैं। और मणिपुर के अंदर चूंकि मणिपुर एक ट्राइबल सोसाइटी है तो एसटी स्टेटस की अपने आप में एक इंपॉर्टेंस है। और रिसेंटली हुआ यह है, अभी कुछ हफ्तों पहले ही मणिपुर की हाईकोर्ट ने मणिपुर के राज्य की सरकार से बोला कि आप जितना जल्दी हो सके मीती कम्युनिटी के लोगों को अपनी शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में जोड़ो।
अब यहाँ पे जो hill advisory, hill area committee है मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की, H A C, H A C एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एएमटीएम याद है ना, सिक्स शेड्यूल। तो basically hill areas committee of Manipur legislative assembly ने एक रेजोल्यूशन पास किया 20 अप्रैल को और हाई कोर्ट के ऑर्डर को अपोज किया और बोला कि भाई केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार मणिपुर हाई कोर्ट के ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में कंटेस्ट करे, अपील करे। अब इस बात को लेकर मेती कम्युनिटी के जो लोग हैं, मेती ट्राइब के जो लोग हैं, वो नाराज हो गए हैं हिल एरिया कमेटी से और हिल एरिया कमेटी के अगेंस्ट कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग फाइल करने की फिराक में है मणिपुर की हाई कोर्ट के अंदर। अगर हिल एरिया कमेटी की बात करें मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की, तो 1972 के ऑर्डर के थ्रू ये हिल एरिया कमेटी मणिपुर में सेटअप की गई थी और जितने भी लेजिस्लेटर हैं, चाहे वो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हो, पार्लियामेंट हो, वो इस पर्टिकुलर एचएसी के मेंबर हैं। ठीक है भाई, तो स्टेट की हिली एरियाज के जितने भी लेजिस्लेटर हैं वो एचएसी के मेंबर हैं। एचएसी यहाँ पे मणिपुर की हाई कोर्ट के अगेंस्ट है। एचएसी का लॉजिक ये है कि जब मणिपुर की हाई कोर्ट ने ओवरऑल इस पर्टिकुलर मुद्दे को डिस्कस किया तो एचएसी को यहाँ पे रिस्पोंडेंट ही नहीं बनाया गया। ओके, अगर आप मणिपुर के रिस्पेक्ट में ट्राइबल डेजिग्नेशन की बात कर रहे हैं तो कम से कम हिल एरिया कमेटी को एक रिस्पोंडेंट तो बनाइए, उसका सबमिशन तो लीजिए। हमारे सबमिशन के बिना ही आपने बोल दिया कि मेती लोगों को शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में जोड़ लो। तो बेसिकली ये जो एचएसी ने ओवरऑल रेजोल्यूशन पास किया है कि मनी हाई, मणिपुर हाईकोर्ट के ऑर्डर को नहीं मानते, यहाँ पे जो एचएसी के चेयरमैन है दिंगला लुंग गंगमई, उन्होंने बोला है कि भाई हमें ये डिसीजन लेना पड़ रहा है existing scheduled tribe of Manipur के एप्रीहेंशंस को ध्यान में रखते हुए। अभी की जो एग्जिस्टिंग शेड्यूल्ड ट्राइब्स है मणिपुर की, उनके सेंटिमेंट्स, उनके इंटरेस्ट, उनके राइट्स वायलेट होते हैं अगर मीती लोगों को शेड्यूल्ड ट्राइब का डेजिग्नेशन दिया जाता है। अगर आप देखो तो मीती में से लगभग बानवे परसेंट लोग हिंदू हैं, आठ परसेंट मुस्लिम्स हैं अभी के लिए, ओबीसी और एससी डेजिग्नेटेड है और शेड्यूल्ड ट्राइब का डेजिग्नेशन चाहते हैं अपने लिए। ओके, मीती कम्युनिटी के लोगों की बात करो तो उनका यह बोलना है कि भाई देखिए, हम डेकेड से शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस की डिमांड कर रहे हैं। इनफैक्ट 1949 में जब मणिपुर मतलब देश आजादी की एकदम स्टेज पे था तो उस समय पे मणिपुर के अंदर हमें एक ट्राइब ही माना जाता था, लेकिन फिर आया कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर 1950 और उसमें हमारा नाम नहीं था। उसके बाद से हम अपने नाम को इंक्लूड करने की डिमांड कर रहे हैं, कोई सुन ही नहीं रहा। हम एक्चुअली में एक ट्राइब है, हमें किस बेसिस पे आप ट्राइब के ग्रुप से बाहर कर रहे हो। वहीं पे आदिवासी जो स्टूडेंट यूनियन है मणिपुर का, जो कि रिप्रेजेंट करता है अभी की मणिपुर की छत्तीस शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटीज को, वो ये बोल रहे हैं कि मैती को एसटी स्टेटस नहीं मिलना चाहिए। अगर मैतीस को आपने एसटी स्टेटस दे दिया तो फिर ट्राइबल कम्युनिटीज को प्रोटेक्शन देने का मतलब ही क्या है? क्योंकि मैतीस की आबादी मणिपुर के अंदर इतनी ज्यादा है तो उस हिसाब से तो फिर सबको ही यहाँ पे आप कह लो रिजर्वेशन का बेनिफिट मिल जाएगा एसटी स्टेटस के अंदर। तो कुछ इस प्रकार की पॉलिटिक्स मणिपुर से निकल के आ रही है।
अच्छा, ओवरऑल अगर किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में जोड़ना है किसी एक स्टेट से, तो उसका प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर काफी सिंपल है। जिस भी कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में जोड़ना है, सबसे पहले जो रिकमेंडेशन है वो राज्य की सरकार या यूनियन टेरिटरी की सरकार से आनी चाहिए। तो रिकमेंडेशन इनिशिएट होगी स्टेट गवर्नमेंट से या यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट से। उसके बाद वो recommendation ministry of tribal affairs के पास जाएगी, वहां से office of the registrar general of India के पास जाएगी। जब रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया अपना कंकरेंस दे देगा और national commission for scheduled tribes अपना कंकरेंस दे देगा, तो उसके बाद वो प्रपोजल हमारी केंद्र की सरकार के कैबिनेट के पास जाएगा। जब कैबिनेट प्रपोजल दे देगा तब पार्लियामेंट के अंदर ये बिल पास कराना पड़ेगा। जब पार्लियामेंट में बिल पास हो जाएगा उसके बाद एक प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा और ओवरऑल उस पर्टिकुलर स्टेट के शेड्यूल्ड ट्राइब की जो लिस्ट है उसको अमेंड कर दिया जाएगा अकॉर्डिंगली जो भी यहां पे प्रपोजल मूव हुआ था। आगे आ जाते हैं GS paper two international relations. India leads laundromat countries buying Russian crude and selling oil products to Europe. तो भैया लॉन्ड्रोमाट की पांच कंट्रीज को इंडिया लीड करता है। इन लॉन्ड्रोमाट में कौन कौन सी कंट्रीज आती है मेनली? तो India, China, Turkey, UAE, Singapore. Logic laundromat countries का यह है कि पहले रशिया यूरोप की कंट्रीज को, यूएस को सीधे तेल बेचता था। अब रशिया तेल बेच रहा है इन लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज को। इन लॉन्ड्रोमाट कंट्रीज में उस तेल की प्रोसेसिंग होती है, रिफाइंड तेल बनाया जाता है और फिर रिफाइंड तेल को एक्सपोर्ट किया जाता है। इसमें इंडिया नंबर वन पे है। इस प्रकार से जो यूरोपियन सैंक्शन है रशिया के अगेंस्ट, इनको स्किप किया जा रहा है, ऐसा बोला एक हेलसिंकी बेस्ड ग्रुप्स ने फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2023 के फाइनेंशियल फिगर के हिसाब से। तो अगर आप देखो तो Helsinki based group analytical firm Kpler और इंटरनेशनल एजेंसी ब्लूमबर्ग ये दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से यूरोपियन यूनियन कंट्रीज जिन्होंने एक प्राइस कैप कोalition लगा रखा है कि भाई सीधे हम रशिया का तेल इस पर्टिकुलर प्राइस कैप के ऊपर नहीं खरीदेंगे, वही लोग क्या कर रहे हैं कि इंडिया, चाइना, टर्की, यूएई और सिंगापुर से रिफाइंड क्रूड ऑयल खरीद रहे हैं और ये रिफाइंड क्रूड ऑयल का सोर्स रशिया में है। तो यूरोपियन बॉयर्स यहां पे सैंक्शंस को सरकमवेंट कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखो तो गुजरात के अंदर एक पेट्रोलियम रिफाइनरी है जिसके 49% share Russian oil company Rosneft के पास है और ये overall company refinery refined crude oil बेच रही है यूरोप को। तो ये बेसिकली सैंक्शंस को सबवर्ट करने वाली बात हो गई। इंडिया के अंदर भी एक ऐसा ही केस उठा था दोस्तों, जो ड्राई डेट्स होते थे, छुआरे होते थे, पहले पाकिस्तान से डायरेक्टली वो इंडिया के अंदर आया करते थे। अब जब ओवरऑल इंडिया ने 200% इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी पाकिस्तान के प्रोडक्ट्स के ऊपर, तो वो छुआरे पहले यूएई जाने लगे और यूएई से फिर इंडिया में आने लगे। तो इंडिया वालों को क्या लग रहा है कि यूएई से आ रहे छुआरे, बट जबकि एक्चुअली वो आ पाकिस्तान से रहे थे। तो ये सैंक्शंस को सबवर्ट करने वाला एक मोडस ऑपरेंडी है जो कि पूरी दुनिया में चलते हैं। चूंकि इस समय पर रशिया के ऊपर सीधे सीधे सैंक्शंस लगे हुए हैं, तो इंडिया के थ्रू और बाकी कंट्रीज के थ्रू जो गुड्स हैं वो घूम के जा रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज बताई जा रही है। तो प्राइस कैप कोalition के अंदर रिफाइंड ऑयल प्रोडक्ट्स अगर सीधे रशिया से खरीदते हैं, एक तो खरीद नहीं सकते सैंक्शन से चलते, ऊपर से खरीदोगे भी तो एक अपर लिमिट ही रख सकते हो आप तेल के दाम की। लेकिन अब ये यूरोपियन कंट्रीज क्या कर रही हैं कि महँगी प्रोडक्ट्स खरीद रहे हैं, जो रशियन तेल इंडियन कंपनीज के पास या टर्की, चाइना, यूएई की कंपनीज के पास आ रहा है, सिंगापुर के पास आ रहा है, वहाँ से रिफाइंड तेल ये खरीद रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है कि आ इंडिया से रहा है, चाइना से रहा है, टर्की से रहा है, यूएई से रहा है, बट एक्चुअली है वो कहाँ का, रशिया का। तो इसको बोला जा रहा है लॉन्ड्रोमात। तो जो रिपोर्ट है इसका नाम है laundromat, how the price cap coalition white washes Russian oil in third countries. तो रशियन ऑयल को रशियन ऑयल ना बना देना, तीसरी कंट्रीज से उसको इंपोर्ट करके, ऐसा कुछ बोला है Finland based centre for research on clean and energy air ने, ठीक है ना। तो भाई अगर आप लॉन्ड्रोमात कंट्रीज की बात करें तो इंडिया अप्रैल में हाईएस्ट ग्लोबल कंज्यूमर रहा है सी बॉर्न रशियन क्रूड का लगातार पाँचवें महीने तक। अगर आप देखो तो इंडिया 3.8 million tons of oil products को एक्सपोर्ट कर रहा है प्राइस कैप कोalition कंट्रीज को, मतलब EU, G seven countries, Australia, Japan, जिन्होंने रशियन तेल के ऊपर प्राइस कैप लगा रखा है, वो हर महीने 3.8 मिलियन टन्स क्रूड ऑयल खरीद रहे हैं इंडिया से। इंडिया का जो अगर आप एक्सपोर्ट देखें डीजल का, तो मार्च 2023 में एक लाख साठ हजार barrels per day diesel export किया है इंडिया ने। ओवरऑल रशिया यूक्रेन वॉर के पहले जितना एक्सपोर्ट होता था उससे 3 गुना ज्यादा। इनफैक्ट क्रिया की ये जो रिपोर्ट है, क्रिया क्या है, centre for research on energy and clean air, ये फिनलैंड बेस्ड सेंटर है। क्रिया की रिपोर्ट ये बोलती है कि ज्यादातर जो ऑयल प्रोजेक्ट्स हैं वो गुजरात के दो पोर्ट से एक्सपोर्ट हो रहे हैं। एक तो सिक्का पोर्ट है जिसको रिलायंस ओन करता है, जामनगर रिफाइनरी, और एक वादीनार पोर्ट है। वादीनार पोर्ट आपका तेल लेके आता है नयारा एनर्जी से, और नयारा एनर्जी के 49% शेयर्स रॉसनेफ्ट के पास है। तो एक तो रिलायंस ओन जामनगर रिफाइनरी और नयारा एनर्जी बड़े स्केल पे ऑयल प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और नयारा एनर्जी के तो 49% शेयर रशिया के पास है। तो ये एक प्रकार की हाइपोक्रेसी हो गई है कि दुनिया भर में यूरोप ये दिखाने की कोशिश करता है कि हम रशियन तेल खरीद नहीं रहे हैं, लेकिन सैंक्शंस को बाईपास करके वो खरीद ही रहे हैं इनडायरेक्टली। इस बात के लेके रिसेंटली आनंद महिंद्रा जो कि एक बिजनेसमैन है, उन्होंने बोला कि भाई यहाँ पे तो तेल की लॉन्ड्रिंग कर रहा है ये यूरोप, वेस्टर्न कंट्रीज की हाइपोक्रेसी यहाँ पे देखने को मिलती है। जयशंकर साहब से जब ये सवाल पूछा गया तो जयशंकर साहब ने यहाँ पे एक बहुत ही स्मार्ट जवाब दिया। उन्होंने बोला यार तेल की तो पूरी दुनिया में कमी है, इंडिया के पास तेल की कमी, तो इंडिया अपना तेल एक्सपोर्ट कैसे करेगा। ऑब्वियसली बात है जयशंकर साहब इस चीज को ओपनली पॉइंट आउट नहीं कर सकते, बड़ा डिप्लोमेटिक इशू बन जाएगा, बट हमें करना तो ये पड़ेगा ही ना। ओवरऑल हमें तो कैसे ना तैसे करके अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना ही है। तो इस पर्टिकुलर रशिया यूक्रेन वॉर की सिचुएशन को दुनिया भर की कंट्रीज कैपिटलाइज कर रही हैं, इंक्लूडिंग इंडिया। आगे GS paper two international news, Uzbekistan president wins national wide referendum to rewrite constitution. तो क्या है कि उज्बेकिस्तान के मैक्सिमम वोटर्स ने यस बोला है प्रेसिडेंट शवकात मिर्जियोव के बिड को to write to rewrite the country's constitution. Sunday को रेफरेंडम हुआ। इस पर्टिकुलर रेफरेंडम ने जो प्रेसिडेंट है शवकात मिर्जियोव, उन्होंने उज्बेकिस्तान के लोगों से बोला है तो भाई इस पर्टिकुलर रेफरेंडम के अंदर प्रेसिडेंट साहब द्वारा ये प्रॉमिस किया गया है कि फॉर्मर सोवियत रिपब्लिक उज्बेकिस्तान के लोगों को ज्यादा फ्रीडम दी जाएगी और इससे मोस्ट प्रॉब्ली प्रेसिडेंट की सीट के रिस्पेक्ट में शवकत साहब को दो और टर्म्स मिल सकते हैं। पूरा समझने की कोशिश करते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ उज्बेकिस्तान ने प्रिलिमिनरी रिजल्ट्स को अनाउंस किया। बोला गया कि उज्बेकिस्तान के 84.54% एडल्ट्स ने यहां पे अपने वोट डाले हैं, जिसमें 90.21% वोटर्स ने बोला है कि हाँ भाई वो चेंजेस को सपोर्ट करते हैं, 9.35% ने बोला नहीं सपोर्ट करते हैं। कंट्री के रेफरेंडम लॉ के हिसाब से 50% वोटर्स का अपना बैलेट डालना जरूरी है उज्बेकिस्तान के अंदर रेफरेंडम के रिजल्ट्स को कंसीडर करने के लिए। और खास बात दोस्तों यहाँ पे यह है कि मिर्जियोव के लीडरशिप को लोग पसंद कर रहे हैं, क्योंकि मिर्जियोव नए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ह्यूमन राइट्स देने की बात कर रहे हैं, फ्रीडम देने की बात कर रहे हैं, जेंडर इक्वालिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी की बात कर रहे हैं। कहीं ना कहीं उज्बेकिस्तान के लोग ये चाहते हैं। कहीं ना कहीं उज्बेकिस्तान के अंदर एक आयरन हैंड से रूल किया गया है। इससे पहले जो सोवियत एरा के स्ट्रांग मैन थे इस्लाम कारिमोव, इनकी एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत ताकत थी, लोग जल्दी सरकार के अगेंस्ट बहुत ज्यादा बोलते नहीं थे। 25 साल तक यहाँ पे इस्लाम करीमोव ने राज किया, 2016 में इनकी मृत्यु हुई। उसके बाद से ताकत में कौन है तो ये मिर्जियोव है। अब मिर्जियोव का जो प्रेसिडेंशियल टर्म है वो 2026 में खत्म हो रहा है, तो नया कॉन्स्टिट्यूशन अगर पास हो जाता है तो मिर्जियोव दो और टर्म्स के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, और दो और टर्म्स मतलब एक टर्म सात साल का, मतलब 14 साल के एलिजिबल हो जाएंगे। तो 2026 के बाद अगर इलेक्शन जीतते हैं, अभी का टर्म 2026 में खत्म होगा मिर्जियोव का, अगर वो दो टर्म और जीतते हैं तो 2040 तक वो राज कर सकते हैं। वो अलग बात है कि वो जीतेंगे नहीं जीतेंगे, बट उज्बेकिस्तान के लोगों को इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है कि कोई प्रेसिडेंट अपने टर्म को एक्सटेंड कर रहा है। उज्बेकिस्तान के लोग इस बात से खुश हैं कि ओवरऑल उनकी कंट्री के अंदर उनको डेमोक्रेटिक राइट्स और ह्यूमन राइट्स की फ्रीडम और मिल रहा है। ठीक है, फिर ओवरऑल इस्लाम करीमोव के अंदर सोवियत एरा सेंसरशिप लगाई जाती थी, मीडिया को कंट्रोल किया जाता था। आज की डेट में शावकात मिर्जियोव ये बोल रहे हैं कि हम मीडिया को और राइट्स देंगे, लेकिन अभी भी मीडिया बहुत सोच समझ के रिपोर्टिंग करता है उज्बेकिस्तान के अंदर, ज्यादा सरकार के अगेंस्ट बहुत ज्यादा बोला नहीं जाता है। उज्बेकिस्तान की टोटल आबादी लगभग तीन करोड़ से थोड़ी ज्यादा है। कैपिटल इनकी ताशकंद है, उस स्पोकन लैंग्वेज है उज्बेक और रशियन। अस्सी परसेंट आबादी इनकी मुस्लिम है, Sunni Hanafi branch of Sunnism. Uzbekistan के बॉर्डर्स देखा जाए, नॉर्थ में कजाकिस्तान, वेस्ट में कजाकिस्तान, साउथ और साउथ वेस्ट में तुर्कमेनिस्तान, ईस्ट में आपको तजिकिस्तान नजर आएगा, किर्गिस्तान नजर आएगा और एक छोटा सा बॉर्डर इनका अफगानिस्तान के साथ भी लगता है 145 किलोमीटर का। तो यहां पे करंट अफेयर्स खत्म होता है दोस्तों। एडिटोरियल पे हम लोग एंट्री मारते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल पंक्चुअलिटी वाले आर्टिकल को जैसा कि मैंने बताया मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं। स्टोरी टेलर वाला आर्टिकल भी मैंने यहाँ पे छोड़ा क्योंकि सत्यजीत रे की लाइफ से रिलेटेड ये पर्टिकुलर आर्टिकल है, मुझे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे लगा नहीं।
नेहरूवियन आइडिया, ये जो वाला आर्टिकल है काफी अच्छा है दिनेश सी शर्मा साहब का। बेसिकली विज्ञान परिसर की ताकत को सरकार ने खत्म करके रख दिया। विज्ञान परिसर का मैंडेट था साइंटिफिक टेम्पर को इंडिया के अंदर प्रमोट करना, लेकिन ये साइंटिफिक टेम्पर इंडिया के अंदर प्रमोट नहीं हुआ है, इसको सरकार ने खत्म कर दिया है। नेशनल साइंस डे मनाया जाता है 28 फरवरी को। इससे कुछ दिन पहले एक ऑफिशियल प्रेस रिलीज आया department of science and technology का, और इसमें यह समझ में आया कि भाई ये जो विज्ञान परिसर है ना, ये ऑलमोस्ट अब खत्म ही हो गया है। देखिए क्या है, विज्ञान परिसर को शट डाउन कर दिया गया। ये नहीं बताया गया कि विज्ञान परिसर को क्यों शट डाउन किया जा रहा है। विज्ञान परिसर का ऑब्जेक्टिव क्या था? Promoting scientific temper and enhancing public understanding of science through communication. तो एक इतने इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन को शट डाउन करने की वजह क्या थी? ऑफिशियल्स ने वजह को एक्सप्लेन करने की कोशिश जरूर की है। ऑफिशियल्स का यह बोलना है कि नीति आयोग की लीडरशिप के अंदर एक एक्सरसाइज यहां पे शुरू की गई है जो कि रैशनलाइज कर रही है फंक्शनिंग ऑफ ऑटोनॉमस सोसाइटीज के अंदर various wings of the union government, और इस रैशनलाइजेशन के प्रोसेस के थ्रू ही विज्ञान परिसर को अभी के लिए क्लोज डाउन किया गया है। और अकेला विज्ञान परिसर ही नहीं जिसको क्लोज डाउन किया गया, लेकिन खास बात ऑथर ये बोल रहा है कि इस प्रकार से क्लोज डाउन किया गया कि बहुत सीक्रेसी है, कोई पब्लिक कंसल्टेशन हुआ नहीं है। इस प्रकार की ऑटोनॉमी बॉडीज हमारे सोसाइटल डेवलपमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, तो इनको एकदम से क्यों बंद किया जा रहा है? अब यहां पे विज्ञान परिसर की हिस्ट्री को समझा रहे हैं ऑथर साहब, और उससे हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्या सच में विज्ञान परिसर इंपॉर्टेंट था। तो विज्ञान परिसर ने 1989 में काम करना शुरू किया था। एक नेहरूवियन आइडिया था साइंस कम्युनिकेशन और साइंटिफिक अवेयरनेस को लेके। अर्ली डेज ऑफ इंडिपेंडेंस में यह आइडिया उठा था, ठीक है। एक unbroken chain of government institutions और पॉलिसीज बनाए गए थे इंडिया के अंदर साइंटिफिक टेम्पर को डेवलप करने के लिए 1947 के बाद, उसमें से एक विज्ञान परिसर था। जवाहरलाल नेहरू जी के लिए science and technology essential inputs थे नेशनल बिल्डिंग के लिए। अगर आपको देश को बनाना है तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपको देश को आगे लेके जाना पड़ेगा। उसके लिए आपको नेशनल लेबोरेटरीज, हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस, बड़े बड़े डैम्स, ये सब बनाने पड़ेंगे। इनफैक्ट अगर इरेशनैलिटी और ऑब्स्क्यूरेंटिज्म से, दकियानुसी ख्यालों से लड़ना है तो जवाहरलाल नेहरू साहब ने बोला कि विज्ञान मंदिर खोलने पड़ेंगे, ठीक है। अब इसका एवोल्यूशन हम लोग देख रहे हैं। ये जो विज्ञान मंदिर है ये साइंस सेंटर की तरह काम करेंगे। काम क्या होगा? Popularise scientific ideas in rural population. Okay, तो इन रूरल पॉपुलेशन को बेसिक साइंटिफिक अप्लायंसेस देना, बुक्स देना, फिल्म स्लाइड्स देना, ये सब काम शुरू हुआ विज्ञान मंदिर के थ्रू। 1960s में साइंस कम्युनिकेशन शुरू हुआ through All India Radio and Krishi Vigyan Kendra. इन्होंने भी ओवरऑल ग्रीन रेवोल्यूशन में हाई यील्डिंग क्रॉप वैरायटीज को लाने में मेजर रोल प्ले किया। फिर धीरे धीरे और सोसाइटल एवोल्यूशन हुआ, कुछ और सोसाइटल प्रॉब्लम्स आई जैसे एनर्जी क्राइसिस आई, सुपरस्टिशियस बिलीफ थे। तो department of science and technology एक एजेंसी बनाता है to promote public debate on science and technology. इस पर्टिकुलर एजेंसी का नाम था national council for science and technology communication in 1982।
ठीक है, इस पर्टिकुलर एजेंसी ने बहुत सारे वॉलंटरी ग्रुप्स और ग्रास रूट साइंस मूवमेंट्स को इनिशिएट किया। एक मूवमेंट था ऐसा भारत जन विज्ञान जथा, ठीक है ना। इस भारत जन विज्ञान जथा के अंदर बहुत सारे वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस उठे। इसमें से एक उठा all India people science network, जो कि आज की डेट तक एग्जिस्ट करता है। तो बेसिकली ये जो एनसीएसटीसी का वर्क था, यानी कि national council for science and technology communication का वर्क था, और उसके साथ साथ बीजेवीजे ने जो मोमेंटम जनरेट किया, भारत जन विज्ञान जथा ने जो मोमेंटम जनरेट किया, उससे ही ओवरऑल विज्ञान परिसर का उदय हुआ। और विज्ञान परिसर का काम क्या था? कंटेंट बनाना साइंटिफिक टेम्पर से रिलेटेड, इसको डिसेमिनेट करना through radio and TVs in 1990s। तो विज्ञान परिसर द्वारा बहुत से प्रोग्राम्स इनिशिएट किए गए, जैसे विज्ञान विधि इनिशिएट किया गया, 13 पार्ट रेडियो सीरीज थी मेथड ऑफ साइंस इन 16 लैंग्वेजेस की। फिर भारत की छाप शुरू किया गया, 13 पार्ट टीवी सीरीज थी on the history of science in India. मानव का विकास शुरू किया गया, 144 part radio series on human evolution in 18 languages. क्यों और कैसे TV series on critical thinking, a question on science TV show on scientific questions. तो ये सब विज्ञान आपका प्रसार द्वारा शुरू किया गया। फिर अगर आप देखो तो विज्ञान प्रसार ने बहुत सारे फिल्म मेकर्स को भी कमीशन किया ताकि वो डॉक्यूमेंट्री बनाए लीडिंग साइंटिस्ट के बारे में, साइंस की हिस्ट्री के बारे में और इससे रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के बारे में। एक और आउटरीच प्रोजेक्ट था एक्लिप्स 95, जो कि एक साल लंबा प्रोजेक्ट था to generate awareness and create safe viewing opportunities of the total solar eclipse of 1995। Popular astronomy के रिस्पेक्ट में, साइंटिफिक लिबर्टी को स्प्रेड करने के रिस्पेक्ट में, अवेयरनेस के रिस्पेक्ट में विज्ञान प्रसार ने बहुत कुछ किया है। लेकिन रिसेंटली पिछले कुछ सालों में देखा गया है कि विज्ञान प्रसार के मैंडेट को कम किया जा रहा है। जो नए प्रोजेक्ट्स विज्ञान प्रसार के लेके आ रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल डीडी साइंस, इसको दूरदर्शन के साथ मिला के एक दिन का डेली प्रोग्राम बनाया गया साइंस का, लेकिन इसमें पुरानी डॉक्यूमेंट्री चलाई जाती थी। एक ओटीटी चैनल बनाया गया इंडिया साइंस डॉट इन। इन सब प्रोजेक्ट्स में ओवरऑल साइंस कम्युनिकेशन को दिखाने के बजाय विज्ञान प्रसार गवर्नमेंट की पब्लिसिटी करता हुआ नजर आ रहा था। तो परीक्षा पे चर्चा, प्रधानमंत्री मोदी जी की रिपब्लिक डे की परेड, स्पीच, ये सब चलती थी यहाँ पे। इनफैक्ट अगर आप देखो तो जो साइंस चैनल था वो science and technology minister Jitendra Singh साहब के छोटे मोटे इवेंट्स को दिखाता रहता था। तो इनफैक्ट अपने प्रॉपर तरीके से विज्ञान प्रसार काम कर ही नहीं रहा था, और अब तो विज्ञान प्रसार एजेंसी को ऑफिशियली बंद ही कर दिया गया है। और बीच में ये ओवरऑल आप कह लो चैनल एंशिएंट टेक्स्ट को ग्लोरीफाई कर रहा था, योगा के साइंटिफिक बेनिफिट्स को दिखा रहा था। तो बेसिकली ऑथर यहाँ पे प्रेजेंट सरकार के ऊपर ये इल्जाम लगा रहा है वे विज्ञान प्रसार की यूजफुलनेस को, एफिशिएंसी को सरकार ने खत्म करके रख दिया। इनफैक्ट अगर आप देखो तो विज्ञान प्रसार और विज्ञान भर्ती नाम के ऑर्गेनाइजेशन के बीच में विभा नाम का ऑर्गेनाइजेशन खोला गया है, ठीक है ना। विभा बेसिकली क्या है, ये एक एफिलिएट बताया जाता है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का। तो विभा को 1.5 करोड़ दिए गए, विभा यहाँ पे एक विज्ञान विद्यार्थी मंथन शुरू कर रहा है। तो बेसिकली विज्ञान प्रसार से काम हटा के विभा के पास लेके आया गया है। विभा ओवरऑल पॉलिटिकली बायस्ड है और विज्ञान प्रसार को तो यहाँ पे ऑफिशियली खत्म ही कर दिया गया।
तो आप समझ ही सकते हो कि यहाँ पे रूलिंग पार्टी के ऊपर क्वेश्चंस उठाए जा रहे हैं, क्वेश्चंस कौन से बेसिस पे उठाए जा रहे हैं, ये हमने यहाँ पे देख लिया। आगे आ जाते हैं बाइंग टाइम। देखिए रिसेंटली क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने हिंडनबर्ग रिसर्च की जो भी रेलिवेशंस निकल के आए थे अदानी को लेके, स्टॉक मार्केट नॉर्म्स को लेके, मिस डिनोमिनेटर्स को लेके, इसको लेके सेबी को जो डेडलाइन दी थी वो डेडलाइन ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है। सेबी ने डेडलाइन के खत्म होने से कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से छह महीने का एक्सटेंशन मांगा है, ठीक है ना भाई। यहां पे सेबी का यह बोलना है कि भाई हमने यहां पे बहुत सारी इंक्वायरी की है, इस पर्टिकुलर इंक्वायरी में हमें एक ग्रुप ऑफ वायलेशंस मिले हैं, हम और कुछ नॉर्म्स को स्टडी कर रहे हैं जैसे minimum public share holding norms को, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस को, इसके लिए हमें कम से कम छह महीना और चाहिए। वैसे तो इन ट्रांजैक्शंस की कॉम्प्लेक्सिटीज को समझने के लिए कायदे से पंद्रह महीने चाहिए, बट अभी के लिए आप हमें छह महीने का एक्सटेंशन दे दो। तो ऑथर ये बोल रहा है कि अभी के लिए छह महीने का एक्सटेंशन दे दिया तो क्या गारंटी है कि इस छह महीने के एंड पे तुम नौ महीने का एक्सटेंशन और नहीं मानोगे? समझ गए? जो यहां पे फ्लॉज हिंडनबर्ग रिसर्च के रिस्पेक्ट में अदानी के इन्वेस्टिगेशन में निकल के आए, कम से कम उन फ्लॉज को तो सामने रखो ऑन रिकॉर्ड, उन फ्लॉज को तुम सामने रख नहीं रहे हो। At the same point of time बोल रहे हो कि पूरी पिक्चर को सामने रखने के लिए छह महीने का टाइम और चाहिए, तो ये तो चीजों को डिले करने वाली बात हो गई ना। और मान लो छह महीने का एक्सटेंशन यहां पे दे दिया जाता है, अगर अभी देखो तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, तो ये छह महीने का एक्सटेंशन मिल जाता है और नवंबर तक मान लो रिपोर्ट आ भी जाती है, तो जब नवंबर तक रिपोर्ट आएगी, ऑलरेडी हिंडनबर्ग रिपोर्ट आए दस महीने हो चुके होंगे, और जो अदानी ग्रुप है उसके अगेंस्ट कंप्लेंट्स का एग्जामिनेशन सेबी में पिछले दो सालों से चल रहा है। तो ये एक सेबी के ऊपर सवाल उठा देगा कि इतने लंबे समय से सेबी अपनी इन्वेस्टिगेशन ही किया जा रहा है और कोई प्रॉपर आउटकम यहां पे निकल के आ नहीं रहा है। तो छह महीने का एक्सटेंशन आप मांग रहे हो, मांगो, बट अब तक आपने जो रिपोर्ट्स में जो फ्लॉज पॉइंट आउट किए हैं उन फ्लॉज को जरूर ऑन रिकॉर्ड प्लेस करो, देश के लोगों के सामने आने दो। अगर इस प्रकार से आप फ्लॉज को छुपाओगे, लंबे समय तक एक्सटेंशन मांगोगे इन्वेस्टिगेशन का, तो इंडियन मार्केट की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल उठेगा, गवर्नेंस स्टैंडर्ड्स के ऊपर सवाल उठेगा, वगैरह वगैरह, ठीक है। और पॉलिटिकल रेमिशन के रिस्पेक्ट में यहाँ पे बात की जा रही है। बिहार की सरकार ने जो पिछले महीने आनंद मोहन सिंह को रिमिशन देने का जो डिसीजन लिया है, जिस सर्कमस्टांसेस में रिमिशन लेने का डिसीजन लिया गया इसको काफी डिस्टर्बिंग बताया जा रहा है। दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में एक young IAS officer G Krishnaiah को मारने का इल्जाम लगाया था, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे वो गोपालगंज के। ओवरऑल अगर आप देखो तो बिहार प्रिजन मैनुअल 2012 को 10 अप्रैल 2023 को अमेंड किया है बिहार की सरकार ने। और बेसिकली वैसे तो यहाँ पे 27 प्रिजनर्स को रिमिशन दिया जा रहा है, बट ये पूरा का पूरा चेंज किया गया है एक आदमी को बेनिफिट देने के लिए। ये सारे लोग 14 साल जेल में काट चुके हैं। खास बात यहां पे यह है कि जो रेशनाल है यहां पे आनंद मोहन सिंह को छोड़ने का वो सो सिंपल है। Recently chief minister Nitish Kumar ने आनंद मोहन सिंह के सपोर्टर्स को एश्योरेंस दी कि वो बेस्ट कर रहे हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, फॉर्मर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को छुड़ाने के लिए। मतलब आज भी आनंद मोहन सिंह काफी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंशियल है कहां पे, बिहार के अंदर। But the same point of time Anand Mohan Singh के रिलीज के अगेंस्ट बहुत तगड़ा अपोजिशन आ रहा है। जो जी कृष्णैया की वाइफ है वो भी पिटीशन फाइल कर रही है, पुराने सिविल सर्वेंट्स भी पिटीशन फाइल कर रहे हैं, आईएएस लॉबी भी यहाँ पे इन्वॉल्व हो गई है। तो बेसिकली आनंद मोहन सिंह की जो केस स्टडी है ना, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स की और पॉलिटिक्स का ओवर डोमिनेंस की, इसको लेके बाकी राज्यों को भी समझना चाहिए कि एक लिमिट से ज्यादा करप्ट पॉलिटिकल एलिमेंट्स और इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल एलिमेंट्स को आप अगर एंटरटेन करते हो तो लॉन्ग टर्म में आपके लिए खतरनाक हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना एनालिसिस खत्म करता हूँ दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे यूजफुल जानने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देखे जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग से लेक्चर को शेयर करें। Have a great difference, good bye. ध्यान रखिए अपना, एक बार ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए ओवरऑल आप कोर्सेज को चेकआउट करने के लिए। Good bye.